चलो, हमने टीपी एक्ट स्टार्ट किया था, हमने एक पढ़ा था reversion, remainder, absolute interest, vested in interest और वेस्टेड इन पोजेशन, ये सबको याद है। उसके बाद हमने पढ़ा था सब ये प्रॉपर्टी कौन ट्रांसफर करता है, कौन करता है, टू लिविंग पर्सन, इंटरवेयर्स ट्रांजैक्शन होते हैं। फिर हमने दो चीजें पढ़ी थी, मूवेबल प्रॉपर्टी और इमूवेबल प्रॉपर्टी। मूवेबल प्रॉपर्टी वो जो इमूवेबल प्रॉपर्टी नहीं है, और रजिस्ट्रेशन एक्ट के हिसाब से movable property is not except other than, मतलब other than immovable property but include standing timber, grass और ग्रोइंग क्रॉप्स। फिर हमने मूवेबल प्रॉपर्टी की भी दो डेफिनेशन पढ़ी थी, रजिस्ट्रेशन एक्ट के हिसाब से और जनरल क्लॉजेस के हिसाब से। इसमें बड़ी ही नेगेटिव बताई हुई है कि other than standing timber, growing crops और ग्रास, लेकिन जनरल क्लॉजेस एक्ट के हिसाब से movable property land, benefit, benefit arising out of land, things attached to the earth and permanently fastened things attached to the earth. फिर हमने रजिस्ट्रेशन एक्ट के हिसाब से क्या पढ़ा था, benefit arising out of land और right of way, ferries, fisheries, right to light, ठीक है, और हेरिडेटरी अलाउंसेस। फिर हमने कल पत समझा था कि सब्जेक्ट मैटर ऑफ प्रॉपर्टी क्या होता है, सब्जेक्ट मैटर ऑफ प्रॉपर्टी जो कि प्रॉपर्टी ऑफ एनी काइंड। फिर हमने पढ़ा था फॉर्मेलिटीज ऑफ ट्रांसफर, जब भी एक ट्रांसफर करना है तो तीन फॉर्मेलिटीज करनी है। नुपुर, कौन कौन सी फॉर्मेलिटीज? और नोटिस, अटेस्टेशन कराना है। अटेस्टेशन का मतलब क्या होता है आस्था? नहीं, अटैच नहीं, अटेस्ट, ऑथेंटिकेशन ऑफ सिग्नेचर, और basically attestation is done by only two और मोर विटनेसेस। तो अगर एग्जीक्यूटर ने, एग्जीक्यूटेंट ने साइन किया है, लाइट यही वाली चलेगी अभी, ये नहीं बंद होएगी, एक नहीं होती, एक साथ जलती हैं दोनों, ठीक है। एग्जीक्यूटेंट है जो, वो क्या कर रहा है, साइन कर रहा है डॉक्यूमेंट में, और डॉक्यूमेंट को जब साइन कर रहा है तो किसी विटनेस के सामने साइन कर रहा है, और विटनेस भी एग्जीक्यूटेंट के सामने साइन कर रहा है, इसको हम बोलते हैं अटेस्टेशन। फिर एक आता है रजिस्ट्रेशन, जो हमने रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंदर पढ़ा है कि ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी करोगे तो आपको रजिस्ट्रेशन वाली फॉर्मेलिटी मैंडेटरी है। और एक नोटिस, जिसमें हमने दो टाइप के नोटिस, एक्चुअल और कंस्ट्रक्टिव। फिर हमने पढ़ा था रिस्ट्रेन ऑफ ट्रांसफर और रूल अगेंस्ट इनएलियनेबिलिटी, इसमें हमने दो टाइप के रिस्ट्रेन पढ़े, एक एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट रिस्ट्रेन और एक पार्शियल रिस्ट्रेन। जो कल अटेंड नहीं कर पाए उनको वो उनसे पूछती हूँ, हमको एक बात बताओ, एक प्रॉपर्टी ट्रांसफर हुई, ठीक है, अब ट्रांसफर करने के बाद अगर मैंने बोल दिया कि इस प्रॉपर्टी को तुम कहीं बेच नहीं सकते, ये एक एब्सोल्यूट रिस्ट्रेन है, क्या हम इसे लगा सकते हैं?
हाँ, तो एब्सोल्यूट रिस्ट्रेन है क्या, हम ऐसे लगा सकते हैं? एक प्रॉपर्टी बेची मैंने तुमको और बोला आगे कहीं मत बेचना, ये प्रॉपर्टी सिर्फ तुम्हारी, आगे तुम इसे बेच नहीं सकते, ऐसा कर सकते हैं क्या? कर सकते हैं? कौन सा केस पड़ा था? पॉइंट। जब आपके ऐसे टर्म्स एंड कंडीशंस हो, वो जिसमें पड़ा है वो याद करके बताना, ठीक है। जब आपके ऐसे एक टर्म्स एंड कंडीशंस हैं कि अगर आपने एक प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दी है किसी एक पर्सन को, तो वो उसको कंप्लीटली एंजॉय कर सकता है, उसको जो करना है उस प्रॉपर्टी के साथ वो कर सकता है। ये एब्सोल्यूट रिस्ट्रेंट, ये टाइप का रिस्ट्रेंट आप नहीं लगा सकते, लेकिन कुछ टाइप के एब्सोल्यूट रिस्ट्रेंट्स हैं जो आप लगा सकते हो। तो एब्सोल्यूट रिस्ट्रेंट में आप ये नहीं बोल सकते उसको कि इतने ही अमाउंट में बेचना। इसमें जो एग्जाम्पल दिया है वो 2000 की प्रॉपर्टी उसको बेच के, क्योंकि हमारा 1882 का एक्ट है तो तब 2000 बहुत होता था, तो 2000 की प्रॉपर्टी बेच के उसको कह रहा है कि आगे ना इसको 50,000 में बेचना, उसकी मर्जी, उसे 3,000 में बेचनी है, 10,000 में बेचनी है, 50,000 में बेचनी है। और 2000 की बेच के तुम उसको बोलोगे 50 में बेचना, तो इस एग्जाम्पल में वो कह रहे हैं कि जरूरी नहीं है कि कोई 50 में इसको खरीदे, जो प्रॉपर्टी 2000 की है वो आगे जाके 50,000 की कब होगी वो नहीं पता, तो आप उस पर ये रिस्ट्रेंट नहीं लगा सकते कि जब भी बेचो ना 50,000 की ही बेचना, ऐसे रिस्ट्रेंट लगाना वॉइड है, ठीक है, इनवैलिड है, आप ऐसा काम नहीं कर सकते। फिर हमने एक टॉपिक पढ़ा था partial restraint. Partial restraint allowed है, पार्शियल रिस्ट्रेंट अलाउड है। पार्शियल रिस्ट्रेंट में हमने देखा था कि सिर्फ और सिर्फ फैमिली के केसेस में, अगर चार भाई हैं आपस में, चारों भाइयों के पास एक प्रॉपर्टी में थोड़ा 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 शेयर है, अगर आपस में चारों भाइयों ने ये कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि अपनी प्रॉपर्टी का शेयर खानदान के बाहर नहीं जाना चाहिए, तो ये अलाउड है, ये वैलिड है, क्योंकि इसका रीजन क्या है, प्रॉपर्टी खानदान की है, खानदान की ही रहे, इसमें किसी का नेगेटिव रीजन नहीं है, इसमें वो उसको रोक नहीं रहे हैं कि तुम बेच नहीं सकते, उसमें उसको ये रोक रहे हैं कि खानदान के बाहर नहीं बेच सकते, अगर तुम्हें बेचना है तो तुम हम चार भा-, हम बाकी तीन भाइयों में ही किसी को ना किसी को प्रॉपर्टी बेचो, क्योंकि अल्टीमेटली तुम्हें मतलब किससे है, पैसे से मतलब है, तुम जो रेट में बेचना चाहो हमको बेच सकते हो, हम उसमें तुम्हें रिस्ट्रेंट नहीं लगा रहे हैं, लेकिन इस प्रॉपर्टी को खानदान के बाहर बेचोगे तो वो आप नहीं बेच सकते। तो वो आपकी अगर टर्म्स एंड कंडीशंस में लिखा हो तो। वैसे फैमिली में प-, में हम पढ़ रहे हैं पार्शियल रिस्ट्रेंट, क्या किसी को हम प्रॉपर्टी बेचने के लिए रोक सकते हैं क्या? नहीं रोक सकते। तो अगर फैमिली में कोई किसी को रोकता है तो सुप्रीम कोर्ट बोलता है ये पॉइंट चलेगा, अगर उसके बाद भी अगर वो तीन आपस में खरीदने को रेडी नहीं है तो आप सुप्रीम कोर्ट जाओ और तो सुप्रीम कोर्ट जजमेंट देगा कि इस फैमिली के केस में यस अलाउड है कि वो किसी अपने और एक्सटेंडेड फैमिली में किसी को बेचना चाहें तो बेच सकते हैं। लेकिन जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं पार्शियल रिस्ट्रेन और एब्सोल्यूट रिस्ट्रेन, तो एब्सोल्यूट रिस्ट्रेन लगाना अलाउड नहीं है, पार्शियल रिस्ट्रेन लगाना अलाउड है। एक और पॉइंट है एब्सोल्यूट रिस्ट्रेन में कि कब वो अलाउड हो सकता है। अब तुम बताओ कब अलाउड हो सकता है, टर्म्स एंड कंडीशंस हो। और हाँ एक आधी है एक्सेप्शन, दो ही एक्सेप्शन है बेसिकली। कौन मर गया? ठीक है, ठीक है। देखो एक्सेप्शन क्या है कि अगर एक पर्सन ने प्रॉपर्टी लीज पे दी है, सीधा सीधा लीज का एग्जाम्पल है, अगर एक प्रॉपर्टी लीज पे दी है तो हमारे रमेश और डॉली थे, रमेश ने डॉली को प्रॉपर्टी किस पे दी है? लीज पे। कितने साल के लिए? पाँच साल के लिए। पाँच साल के बीच में उसने उसको उस टर्म्स एंड कंडीशंस में लिख दिया था कि इसको सब लीज मत करना, सब लेट मत करना, मतलब मैंने तुमको लीज पे दी है, तुम इस प्रॉपर्टी को यूज करो, कोई और इसे यूज ना करे। क्यों? क्योंकि मुझे तुम पे भरोसा है, मेरा कॉन्ट्रैक्ट तुम पे हुआ है, तुम यहाँ पे मुझे पता है हॉस्पिटल बनाओगे, मुझे किसी का नहीं पता कि वो यहाँ पे बम बनाने वाला बिजनेस करेगा कि कोई इलीगल बिजनेस करेगा, और पूरा इल्जाम उस पे आएगा क्योंकि अभी ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी कौन है? खुद रमेश। तो अगर आप किसी को सबलेट करने से रोकते हो, ये रिस्ट्रेंट अलाउड है। ठीक है, पहला पॉइंट डायरेक्टली कि there are to exceptions कि जब आप लीज करने के टाइम पे किसी को सबलेट या सब लीज करने पे रोकोगे तो वो अलाउड है। दूसरा पॉइंट, सेकंड एक्सेप्शन बोलता है जो लड़कियाँ हिंदू नहीं है, बुद्धिस्ट नहीं है और मुस्लिम नहीं है, तो बची कौन? क्रिश्चियन, पारसी, ठीक है, और भी अदर देन दीज थ्री। अब अगर ड्यूरिंग द मैरिज वो शादीशुदा है और वो अगर अपनी प्रॉपर्टी किसी को बेचना चाहे और उसको उसके फैमिली मेंबर्स या कोई उसको रोक रहा है, तो वो रोकना वैलिड है। ठीक है, क्यों? इसके पीछे इनका रीजन है कि जो एक औरत जो हिंदू नहीं है, बुद्धिस्ट नहीं है और मुस्लिम नहीं है, वो अपने हस्बैंड के साथ जुड़ी होती है और एक कहलाती है, तो जो भी प्रॉपर्टी वुमेन की होती है उस पर उतना ही राइट हस्बैंड का भी होता है, ऐसा इनका कहना है, मतलब क्रिश्चियन लॉ और पारसी लॉ उनके लॉ का कहना है। तो टीपी एक्ट कहता है कि ठीक है, इस औरत पे अगर, क्योंकि ये शादीशुदा है, अगर इस पे आप एब्सोल्यूट रिस्ट्रेंट लगाओगे तो हम टीपी एक्ट इसको नहीं रोकेंगे कि आपने एब्सोल्यूट रिस्ट्रेंट लगाया और ये वॉइड है या इनवैलिड है। ठीक है, सबको समझ आ गया?
अब रिस्ट्रेन ऑन एंजॉयमेंट, एक प्रॉपर्टी बेची, ठीक है, अब उसको बोल रहे हो यहाँ पार्टी नहीं कर सकते, यहाँ पे आप अपने और गेस्ट को नहीं बुला सकते, यहाँ पे पानी यूज नहीं कर सकते, यहाँ पे आप ऐसी वाली लाइटिंग्स नहीं लगा सकते, इतने सारे रिस्ट्रिक्शन लगाओगे, ऐसी प्रॉपर्टी लोगे क्या? नहीं। इफ ले ली और उसके बाद वो आपको रोक रहा है कॉन्ट्रैक्ट करते टाइम, टर्म्स एंड कंडीशन डाल रहा है कि ये ये काम आप नहीं कर सकते, तो वो रोक रहा है आपको एंजॉयमेंट से, ठीक है, तो आपके एंजॉयमेंट को रोक नहीं सकते। लेकिन अगर किसी की राइट टू लाइट, किसी का राइट टू वे या राइट टू एयर अफेक्ट हो रहा है तो रोक सकते हैं। जैसे कि इसमें एग्जाम्पल दिया, एक पर्सन है, उसने एक प्रॉपर्टी खरीदी, ठीक है, अब ये इसमें उसने घर बना लिया, अब उसको कह रहे हैं कि इस घर के ऊपर अगर तुम्हें और घर बनाने हो ना, बनाते हैं ना लोग एक स्टोरी दो स्टोरी, तो आपको वो बनाना है ना, तो वो आप, हम इसको बनाने से आपको रोक सकते हैं अगर किसी और की लाइट एयर या, या कुछ भी अफेक्ट होगा तो, ठीक है, वैसे आप किसी को रोक नहीं सकते। अब who can transfer a property, contract कौन कौन कर सकते हैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के हिसाब से? मेजर पढ़ा है तुमने, साउंड माइंड, तो अपन ने उल्टा पढ़ा है ना वहाँ कि any person who is not, who is unsound mind contract नहीं कर सकता, any person who is minor contract नहीं कर सकता, any person who is disqualified by law contract. इसमें सीधा सीधा लिखा है any person who is major, sound mind और क्वालिफाइड बाय द लॉ या not disqualified by the law, वो ही लोग ट्रांसफर प्रॉपर्टी को कर सकते हैं। लेकिन एक पॉइंट लिखा है माइनर ट्रांसफरी बन सकता है। माइनर ट्रांसफरी बन सकता है मतलब प्रॉपर्टी माइनर के नाम पे हो सकती है, ठीक है, सबको समझ आया? तो माइनर अपने नाम पे प्रॉपर्टी ले सकता है। इसमें एक एग्जाम्पल दिया है कि एक पप्पा है जिनका नाम है बी, उनने अपने ए बेटे को प्रॉपर्टी दी जो कितने साल का है, सोलह साल का, तो क्या उसको प्रॉपर्टी दे सकते हैं? वो दे सकते हैं, ठीक है। ट्रांसफर ए है, हमारे रमेश थे, हमारे डॉली थे, इनके बच्चे का नाम बॉस बेबी था। बॉस बेबी बच्चा है ना अभी सोलह साल का, तो क्या रमेश प-, बॉस बेबी को प्रॉपर्टी दे सकता है कि नहीं दे? तो ट्रांसमिशन नहीं आएगा, प्रॉपर ट्रांसफर कर सकते हो, he can hold a property in his own name, ठीक है। हाँ, तो माइनर बेच नहीं सकता ना Palak. Who can transfer a property? A major, a sound mind. तो पप्पा मेजर है कि नहीं है? रमेश मेजर है कि नहीं है? साउंड माइंड है, not disqualified by law. जिसको ट्रांसफर कर रहा है माइनर है वो, तो he can be a transferee. जब रमेश प्रॉपर्टी दे रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे? ट्रांसफरर। और बॉस बेबी प्रॉपर्टी ले रहे हैं उसको हम क्या बोलेंगे? ट्रांसफरी। तो transferee can be a minor, transferor can be a major, sound mind and not disqualified by law, ठीक है।
हाँ सबको दे सकते हैं, ठीक है। चलो हमने कुछ पॉइंट्स पढ़े थे, ये मैं तुमको लास्ट में एक्सप्लेन करूँगी क्योंकि एक एक पॉइंट एक्सप्लेन करना है इसमें। ये है properties which can not be transfer, there are some properties which can not be transfer. इसमें थोड़ा एक्सप्लेनेशन चाहिए तो लास्ट में करते हैं। हमने फिर एक लास्ट टॉपिक पढ़ा था, transfer for benefit of unborn person. ये इंपॉर्टेंट है। मुझे एक बात बताओ, जो बच्चा पैदा ही नहीं हुआ उसके नाम पे क्या प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो सकती है? अनबॉर्न है अभी, हो सकती है क्या? अब तुमको करनी है तो क्या करोगे? पॉइंट, नाम ही नहीं है उसका, कैसे कॉन्ट्रैक्ट करेंगे? टीपी एक्ट में इसके अलग भी सोल्यूशन दिया हुआ है। टीपी एक्ट बोलता है, हमारे रमेश है, अब ये हमारी डॉली है, डॉली क्या है? एक्सपेक्टेड है, प्रेग्नेंट है, ठीक है। अब रमेश को प्रॉपर्टी देनी है अपने बच्चे को जो अभी पैदा नहीं हुआ, जिसका हमें नाम नहीं पता, पता नहीं होगा कि नहीं होगा। तो टीपी एक्ट बोलता है कि सब दो कंडीशंस आपको फुलफिल करनी है। अगर अनबॉर्न पर्सन के बेनिफिट के लिए आपको प्रॉपर्टी रखनी, भले ये प्रेग्नेंट हो ना हो, पर शायद इन दोनों की शादी होगी तो ऑब्वियसली बच्चा तो करेंगे ना कभी ना कभी। तो कह रहे हैं कि अगर आपको अपने बच्चे के नाम पे, होने वाले बच्चे के नाम पे प्रॉपर्टी रखनी है, तो सबसे पहली कंडीशन, पहले एक लिविंग पर्सन के नाम पे प्रॉपर्टी दे दो, कोई भी लिविंग पर्सन। तो रमेश क्या करेगा, पहले प्रॉपर्टी डॉली के नाम पे ट्रांसफर करेगा। जैसे ही बेबी होगा, जैसे ही बेबी होगा तो फिर प्रॉपर्टी अनबॉर्न पर्सन को चली जाएगी, ठीक है, अनबॉर्न पर्सन को चली जाएगी और कंप्लीटली होलली अनबॉर्न को जानी चाहिए। ऐसा नहीं बोल सकते कि अभी मैं डॉली को दे रहा हूं, डॉली के बाद मैं अनबॉर्न पर्सन को दे रहा हूं और अनबॉर्न पर्सन के बाद जो हमारा दूसरा बच्चा होगा ना मैं उसको दे रहा हूं, ये आप नहीं कर सकते। होलली कंप्लीटली इसको ट्रांसफर कर दो, इसको जिसको भी देनी है दे सकता है, इसको हम नहीं रोक रहे हैं। लेकिन अगर आप अनबॉर्न पर्सन, जो पर्सन अभी एग्जिस्टेंस में नहीं है, नहीं तो फिर क्या होगा, बोलोगे अभी एक बच्चे को देंगे, दूसरे को देनी है, तीसरे को देनी है, पता नहीं तुम्हारा प्लान है भी कि नहीं इतने सारे बच्चे पैदा करने का। तो वो बोल रहे हैं एक लिविंग पर्सन को दे दो, अनबॉर्न पर्सन अभी वूम में है, ठीक है, लिविंग है पर अभी वूम में है। तो वो कह रहे हैं कि जब अनबॉर्न पर्सन पैदा होगा तो whole of remaining interest Dolly ने एंजॉय की ड्यूरिंग जब तक अनबॉर्न पर्सन आता है, उसके बाद whole of the remaining interest should be transfer to the unborn person. इसके बाद आप किसी को ट्रांसफर नहीं कर सकते, रमेश नहीं कर सकता। हाँ, जैसे ही वो पैदा हो जाएगा तब उसके नाम पे आप करवा दो। अब ऐसा नहीं है कि हॉस्पिटल में हुआ और जाके रजिस्ट्री करा लो, आप कुछ टाइम में जाके करा लो कि the baby has born, ठीक है।
देखो पॉइंटर्स, अगर लैंग्वेज नहीं समझ आए, पॉइंट लिखा है अगर किसी अनबॉर्न पर्सन के बेनिफिट के लिए आपको प्रॉपर्टी ट्रांसफर करनी है तो it should be preceded by a life estate in the favour of person living. तो सबसे पहले किसी लिविंग पर्सन के लाइफ एस्टेट के लिए आपको देनी है। Next, it shall comprise the whole of remaining interest of the transferee that there can be no further interest in the favour of others. किसी और के फेवर में आपको प्रॉपर्टी आगे जाके के लिए भी नहीं देनी है, अभी की अभी सिर्फ और सिर्फ अनबॉर्न पर्सन तक ही दे देनी है। उसमें भी वैसे ही एग्जाम्पल दिया है जो मैंने अभी तुमको दिया है कि पहले उन्होंने बोल दिया हमारे एल्डेस्ट सन को जाएगा, फिर हमारे यंगेस्ट सन को जाएगा, ऐसा नहीं होता है, एक बार दे दो तो दे दो, ठीक है, वो कोई भी हो सकता है। रिमाइंडर नहीं, उसको नहीं बोलेंगे, रिमाइंडर अनबॉर्न पर्सन को बोलेंगे ना, उसके पास लिमिटेड इंटरेस्ट आ रहा है, बोल सकते हैं उसको भी, हाँ उसके पास लिमिटेड इंटरेस्ट ही है। हाँ ना, ट्रांसफरर, ट्रांसफरर ने प्रॉपर्टी दी, पहले किसको दी, एक लिविंग एस्टेट को सिर्फ रखने के लिए दी है ना, उसके बाद जो रिमेनिंग इंटरेस्ट है जब तक डॉली ने एंजॉय किया होगा, क्योंकि ट्रांसफरर का मुद्दा क्या है, पॉइंट क्या है, पर्पस क्या है, अनबॉर्न पर्सन, ठीक है, इसलिए, इसलिए मैं बोलती हूँ इस पो-, इन दो पॉइंट्स को याद रख लो। हाँ लास्ट में पूछना फिर, ठीक है। हाँ बोलो। नहीं, इंटरेस्ट ऑफ द ट्रांसफरर, देखो रिमेनिंग ही तो डॉली के, डॉली के बाद जो बचा कुछ इंटरेस्ट है वो रमेश किसको ट्रांसफर करेगा, अनबॉर्न, क्योंकि उसको पहले ही पता है कि ये बेनिफिटेड फॉर अनबॉर्न, इसमें पहले ही है कि आपको पहले अनबॉर्न पर्सन को ही दा-, देना है ना, आपका थॉट प्रोसेस ही यही है, आप पहले किसी को ट्रांसफर करो और फिर नहीं सोच रहे हो कि अनबॉर्न पर्सन को देना है, आपने पहले ही सोच लिया कि आपको अनबॉर्न पर्सन को देना है, इसलिए पहले जब तक वो पैदा हो किसी एक लिविंग एस्टेट के लिए दे दो और फिर अनबॉर्न को दे दो। आप चाहो, एक सेकेंड, आप चाहो तो खुद भी प्रॉपर्टी रख लो, जब बच्चा हो तब दे दो, लेकिन वो वूम में है, लेकिन आपको पता है ना आपको उसके नाम पे कुछ करना है, आपका कुछ भी ट्रांजेक्शन्स होते हैं ना, क्यों करते हैं हम ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी, अपने टैक्स बचाने को, इन्वेस्टमेंट पर्पस से। तो आपको इन्वेस्टमेंट अगर अपने अनबॉर्न पर्सन पे करना है तो आप प-, तब तक एक लिविंग पर्सन को दे दो। तो जब आप रजिस्ट्री कराने जाओगे तो आप यही लिखवाओगे कि आप एक अनबॉर्न पर्सन के लिए ट्रांसफर कर रहे हो, पर क्योंकि वो बॉर्न नहीं हुआ है तब तक मैं एक लिविंग पर्सन को ये नाम, उसके नाम पे प्रॉपर्टी रख रहा हूँ। फिर whole of the remaining interest, Ramesh को पता है कि अब जितना रिमेनिंग इंटरेस्ट है वो किसको दे रहा है, अनबॉर्न पर्सन। बोलो अब। और ये सिर्फ जाके इन्फॉर्म करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको स्पेशली कुछ जाके सब रजिस्ट्रार में नाम वाम चेंज कराना। आपका वही मैं समझा रही हूँ, पहले ही पर्पस क्या है, अनबॉर्न पर्सन, सिर्फ जाके नाम वगैरह चेंज कराना, दोबारा स्टैम्प ड्यूटी, रजिस्ट्रेशन फी ये सब दोबारा नहीं होएगा, ठीक है। हाँ, क्या खुद का होना, मैंने तभी तो समझाया था लिविंग पर्सन में कौन आते हैं और, और भी आते हैं, एसोसिएशन, बॉडी कॉर्पोरेट। अभी ध्यान नहीं है, फालतू बातों में ध्यान है, कुत्ते को ट्रांसफर कर दें प्रॉपर्टी। तब मैंने क्लियरली बोला था जानवरों को नहीं देते, नंदिनी को उस बात पे हँसी भी आई थी, मुझे ये भी याद है। तब मैंने क्लियरली बोला था जानवरों को प्रॉपर्टी हम नहीं दे सकते। तुम्हारे घर में कुत्ता है? Indian contract, normal transfer of property act का property transfer contract, unborn person के लिए कह रहे हो? एक बात बताओ, एक बात बताओ, तुम्हारे फादर तुम्हारी मम्मी को एक प्रॉपर्टी दे रहे हैं तो क्या बैठ के कॉन्ट्रैक्ट करते हैं? हमने जब पढ़ा फॉर्मेलिटीज ऑफ और ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी, अटेस्टेशन, ठीक है, अटेस्टेशन जो आप रजिस्ट्री कराओगे ना उसमें भी हो जाएगा। आपके नाम पे एक प्रॉपर्टी है, आप क्या करते हो, जाके रजिस्ट्री कराते हो, वकील के पास पेपर होते हैं, आप साइन करते हो, जिसको देते हो वो साइन करता है, दो दो विटनेस साइन करते हैं, ये कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। ओनरशिप के जो पेपर्स होंगे ना, डीड, टाइटल डीड, वो कॉन्ट्रैक्ट होता है, उसका नाम है टाइटल डीड। मतलब नहीं, उसको अनबॉर्न नहीं बोलेंगे। भूमिका क्या हो गया, अनबॉर्न मतलब normal. This is a totally different doubt ना, इससे रिलेटेड नहीं है ना, वील डिस्कस इट, ठीक है। चलो अब रूल अगेंस्ट परप्यू चेक, परप्यूटी, ठीक है, परपेचुअल पढ़ रहा है, परपेचुअल सक्सेशन क्या होता है उसका मतलब, हमेशा चलते रहते हैं। किसमें पढ़ा है ये? कंपनीज की डेफिनेशन में। अब अगर एक प्रॉपर्टी ए को गई, एक ए के मरने के बाद बी को गई, बी के मरने के बाद सी को गई, सी के मरने के बाद डी को गई, ऐसे करके करते आपने क्या बनाया, रूल ऑफ परपेचुटी, ठीक है, कि प्रॉपर्टी अल्टीमेटली ट्रांसफर होती रहेगी। और यह हमारे साथ होता है, दादाजी के बाद पापा के पास, पापा के पास बेटे के पास, बेटे के बाद बेटे के पास, ये रूल और परपेचुटी चलती रहती है। ये परपेचुटी क्या कभी टूटती नहीं है? टूट सकती है। तो अगर बीच में कुछ ऐसा हो जाता है तो ये परपेचुटी टूट सकती है और इंटायर कॉन्ट्रैक्ट आपका इनवैलिड हो जाता है। कैसे?
No transfer of property can operate to create an interest to which it take effect after the lifetime of one or more person living at the date of such transfer. इसका मतलब है ए ने बी को ट्रांसफर की, बी मर गया, ठीक है, तो बी के मरने के बाद भी क्या बी उस प्रॉपर्टी पे अपना हक जता सकता है कि आत्मा लेके कि नहीं ये मेरी ही प्रॉपर्टी है? नहीं। तो यही लाइन टीपी एक्ट में इंग्लिश में लिख दी है कि कोई भी ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी किसी के मरने के बाद उस पे उसके पास नहीं होती, उस पे उसका कोई हक नहीं होता। या तो उसके लीगल एयर्स का हो जाएगा या फिर किसी और पर्सन का नाम लिखा हुआ तो उसको हो जाएगा, तुम्हारी लैंग्वेज में बोलूं तो नॉमिनी का हो जाएगा, किसी ना किसी पर्सन को वो प्रॉपर्टी अल्टीमेटली मिलती ही है। और कोई नहीं होता है तो गवर्नमेंट के पास जाती है। अगर ये क्वेश्चन तुम्हारे दिमाग में आ भी जाए तो कोई नहीं होता है तो गवर्नमेंट के पास कोर्ट में चली जाती है। पॉइंट ये है कि अगर किसी के मरने के बाद ट्रांसफर नहीं होगा तो क्या कर सकते हैं उस चीज का, तो रूल ऑफ परपेचुटी लगा दो कि आप पहले ही डिक्लेयर कर दो कि बी के मरने के बाद सी, सी के मरने के बाद डी, ठीक है। दो चीजें हैं इसमें, एक क्या है, सबसे नीचे देखो ऐसे बॉक्स बना के उन्होंने दो पॉइंटर्स हाईलाइट करके दिए हैं, ठीक है। No transfer is valid after the lifetime of one or more person living at the time living of living date of the person. मतलब अगर कोई जिंदा है तो प्रॉपर्टी है, कोई मर गया तो उसके नाम पे वो प्रॉपर्टी नहीं रख सकता, इसको हम वैलिड ट्रांसफर नहीं बोलेंगे। Transfer can remain in effect during the life time of an existing person. उसी चीज को पैसिवली लिख दिया है, पॉजिटिवली, कि ट्रांसफर तब तक इफेक्ट में रहेगा जब तक वो पर्सन जिंदा है। Transfer can be extended to a person who is not in existence. अभी देखा हमने अनबॉर्न पर्सन को हम दे सकते हैं, but if he is in existence at the time of termination the period of last transfer. इसका मतलब मैं तुम्हें समझाती हूँ। A B C D, ये मेजर है, ये भी मेजर है, ये अभी बॉर्न ही नहीं हुए हैं, ठीक है, नहीं चलो बॉर्न नहीं, इसको माइनर बोल लेते हैं, ठीक है, और ये अभी बॉर्न नहीं हुए हैं, ठीक है। अब क्या हुआ, ए ने बोला मेरे मरने के बाद प्रॉपर्टी किसकी, बी की, बी के मरने के बाद सी की, सी के मरने के बाद डी की। वो कह रहे हैं जब सी मर रहा है ना तो डी का जिंदा होना बहुत जरूरी है, डी पैदा हो जाना चाहिए, नहीं तो ये पूरा इनवैलिड हो जाएगा, यहाँ पे परपेचुटी खत्म हो जाएगी, ठीक है। इनका कहना है but if he is in existence at the time of termination of the period of last transfer, termination मतलब खत्म होना, तो ये जो लास्ट ट्रांसफर है इसके खत्म होने के पहले ये एग्जिस्टेंस में आ जाए, ठीक है। तो आप आगे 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 बोलते जा रहे हो ना परपेचुटी में, वही बोल रही हूँ ना, हमारे साथ ऐसे ही होता है, बेटे के बाद बेटा, बेटा के बाद बेटा, तो अब बेटे आए तो पैदा ही नहीं हुए हैं, तो जब आपके बेटे के पास आ रही है प्रॉपर्टी तब आपका बेटा भी जिंदा हो जाए, ठीक है।
एक मिनट थोड़ा सा बचा है, पहले सुन लो फिर डाउट्स आना, लिखा है क्योंकि आगे। The moment the person is born, he shall have the contingent interest, and after, after minority, that is after the age of 18 years, he has have the vested interest. Perpetuity में माइनर को प्रॉपर्टी जा रही है तो उसके पास कंटिंजेंट इंटरेस्ट है क्योंकि माइनर ट्रांसफर नहीं कर सकता, तो कंडी-, कंडीशन क्या होगी कि जब वो मेजर हो जाएगा तो ही वो ट्रांसफर कर सकता। तो आपको ना वो उनके साल भी कैलकुलेट करने पड़ेंगे कि 18 साल का होगा तो ही तो आगे ट्रांसफर कर पाएगा ना, ठीक है। अब bearing these two condition, a restriction on alienation of the property is void. मतलब कि क्योंकि हमें पता है अनबॉर्न पर्सन के बाद आगे प्रॉपर्टी ट्रांसफर नहीं हो सकती। अनबॉर्न पर्सन चाहे तो जब वो खुद अपने हिसाब से ट्रांसफर करती, इसलिए मैंने लास्ट पर्सन को अनबॉर्न पर्सन रखा था। अगर बीच में माइनर है तो माइनर के ट्रांसफर होने तक, मतलब माइनर को जब ट्रांसफर करना है तब वो मेजर रहना चाहिए। ऑब्वियसली वो बड़ा हो जाएगा तब तक, ठीक है, क्योंकि उसके मरने के बाद ही प्रॉपर्टी ट्रांसफर होगी, तो इसलिए रूल ऑफ परपेचुटी चलता रहता है। फिर से देखो, ए मेजर है, बी मेजर है, सी माइनर है और डी अनबॉर्न है। हमारे रूल के हिसाब से अनबॉर्न के आगे ट्रांसफर नहीं होता, उसके बाद उसको खुद को करना है तो कर सकता है, ए यहाँ से बैठे बैठे डिसाइड नहीं कर सकता। अब मैं बोल दूं कि ए भी माइनर है तो मेजर मेजर, इसको जब ट्रांसफर करना है ना ये मेजर हो जाए, हो ही जाएगा, उसके मरने के पहले उसको ट्रांसफर करनी है या जब भी ट्रांसफर करनी है, जब भी उसको अपने लाइफ एस्टेट में ड्यूरिंग the transfer करनी है वो मेजर होना चाहिए क्योंकि माइनर नहीं है। तो जब माइनर के पास प्रॉपर्टी आ रही है उसके पास कंटिंजेंट इंटरेस्ट आ रहा है। वेस्टेड इंटरेस्ट कब आएगा? जब वो 18 का हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद वो इसको देगा तो इस पे भी सेम कंडीशन कि माइनर है 18 का हो जाएगा तो आगे ट्रांसफर कर सकता है। तो rule of perpetuity, A B C D आगे आगे आप ट्रांसफर करो, लेकिन माइनर है तो जब मेजर हो जाए तो ही ट्रांसफर कर सकते हैं। और ये ध्यान रखो कि लास्ट टर्मिनेशन होने से पहले आने वाला पर्सन एग्जिस्टेंस में आ जाए, ठीक है। किसी को कोई डाउट? क्या?
डी वाला है, अनबॉर्न है, तो उसमें ये है ना कि मतलब जब पैदा नहीं हुआ तो उसको
हाँ तो अनबॉर्न को ट्रांसफर किया ना, किया तो मैंने डी को ट्रांसफर,
और आपने कहा कि।
बेटे एग्जिस्टेंस <laughs> देखो वही बात मैं बता रही हूँ, सी है, माइनर है, डी है, अनबॉर्न है, ठीक है। अब मैं बोल रही हूँ कि इस रूल ऑफ परपेचुटी अगर अप्लाई कर रहे हो, अनबॉर्न में क्या था क्लियरली एक लाइफ एस्टेट को दे दो और फिर अनबॉर्न के नाम पे कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये दूसरा रूल है ना, ये अलग टॉपिक है, लेकिन अलग टॉपिक में सिर्फ एक आध पॉइंट उसके यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जब आप माइनर को देते हो चलेगा, वो ट्रांसफर तब कर सकता है जब वो मेजर हो जाए, और जो अनबॉर्न पर्सन को दे रहे हो ना तो ये एग्जिस्टेंस में आ जाए ऐसा रूल बोलता है, ठीक है। अब इधर आप वो उसका डाउट सही है कि मैम अनबॉर्न, अभी तो आपने बोला कि आप कर सकते हो, अनबॉर्न पर्सन के पास ट्रांसफर कब हो रहा है? ट्रांसफर जब वो एग्जिस्टेंस में आ रहा है। आप अनबॉर्न के बेनिफिट के लिए ट्रांसफर कर रहे हो। जब एक पर्सन, जब रमेश डॉली को ट्रांसफर कर रहा है तब क्या बॉस बेबी एग्जिस्टेंस में है? नहीं है। जब डॉली अनबॉर्न पर्सन को ट्रांसफर करती है तब वो बच्चा पैदा हो जाता है ना नुपुर, तभी तो करती है ना, ठीक है। ये इसकी मौत अगर होती है तो ये बच्चा पैदा हो जाना चाहिए, मैं ये कह रही हूँ। अब तुम लोग ये कंफ्यूज हो रहे हो क्योंकि यार इसमें मम्मी लोग भी इन्वॉल्व हैं, बहुत लोग इन्वॉल्व हैं। अब अनबॉर्न पर्सन की बात जब आ रही है तो हम सीधा सीधा हमने यही रूल पढ़ा है ना कि जैसे ही वो पैदा होगा प्रॉपर्टी उसको ट्रांसफर हो जाएगी, तो वो एग्जिस्टेंस में आया तभी हुई ना। तो ये डाउट सॉर्ट हो गया नुपुर। हाँ, रूल ऑफ परपेचुटी एक ही इंस्ट्रूमेंट में चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, अनबॉर्न वाला अलग है। फिर आपका परपेचुटी कैंसिल हो गया, फिर आपको नया इंस्ट्रूमेंट नया उसमें आना पड़ेगा। हाँ, ऐसा नहीं है कि आप कर नहीं सकते। बच्चे की भी हो गई तो प्रॉपर्टी नहीं हो पाई किसी को, हाँ तो परपेचुटी कैंसिल, क्योंकि परपेचुटी का मतलब क्या है? नहीं तो लास्ट जो पर्सन है ना, लास्ट पर्सन जो इसको एंजॉय कर रहा था, सी की डेथ हो गई, सी मेजर है तुम्हारे हिसाब से, और अनबॉर्न पर्सन आया ही नहीं है ना, ये मेजर है तो ट्रांसफर ही कैसे होगा आगे? तो ए तो मेन पर्सन है भूमिका, तो ए मर गया तो फिर तो प्रॉपर्टी ट्रांसफर होगी ही नहीं ना, फिर उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव के पास ही जाएगी। हिंदू एक्ट, फिर हिंदू सक्सेशन एक्ट। किस, एक बात बताओ, एक मेरे पास प्रॉपर्टी है, मैंने किसी को ट्रांसफर ही नहीं करी, कुछ भी नहीं किया मैंने उस प्रॉपर्टी का, ना मैंने विल बनाई ना मैं, और मैं मर गई, तो प्रॉपर्टी किसकी? मेरे बच्चे भी नहीं है, किसकी? गवर्नमेंट की क्यों होगी? मेरे माँ बाप जिंदा हैं, नॉमिनी भी नहीं बनाया मैंने, फैमिली की होगी ना। मेरे फादर, हिंदू सक्सेशन एक्ट बच्चे, किसी के अगर किसी एक अंकल की डेथ होती है, उस, उसकी प्रॉपर्टी, अंकल सडनली चले गए, उनके पास जो जो है ना, पैसा, घर, गाड़ी, बीवी पे और दोनों बच्चों पे इक्वल राइट होता है, ठीक है। तो अगर ए मर गया तो इसकी बीवी बच्चे हैं, क्यों नहीं यार, अगर तुमको अपनी प्रॉपर्टी आगे आगे ट्रांसफर करनी है तो क्यों, क्या प्रॉब्लम है? तुमको नहीं देनी अपनी बीवी बच्चों को, तुम्हें अपने भाइयों को देनी है। एक, एक रूल है, ऐसा नहीं है कि ये रूल सबको फॉलो करना है, ऐसा नहीं है। हमारे घर में ये रूल फॉलो हो रहा है, नहीं हो रहा है, कहीं कहीं हो रहा है। अगर आपको ऐसा कॉन्ट्रैक्ट करना है तो आपको ये रूल फॉलो करना पड़ेगा, ये पॉइंट है इसका, ठीक है। जब अनबॉर्न पर्सन है, क्या हमारे पेरेंट्स पहले ही डिसाइड कर लेते हैं क्या? हम, मैंने तो नहीं डिसाइड किया बच्चा होगा तो प्रॉपर्टी दे दूँगी। अगर मुझे ऐसा करना है तो मैं पहले एक लाइफ एस्टेट को दूँ और फिर अपने बच्चे को दूँ, ऐसा मुझे उन्होंने क्लियर कर दिया। अब ये तुम सोच रहे हो कि हम ये क्यों पढ़ रहे हैं, कल तुम्हारे दिमाग में, क्योंकि तुम प्रॉपर्टीज में डील नहीं करते, तुम्हें नहीं पता रजिस्ट्रेशन फीस कितनी होती है, लाखों की तो पैसे लगते हैं, दो-दो करोड़ की प्रॉपर्टी पांच लाख का तुम्हें रजिस्ट्रेशन फी भरना पड़ता है। जैसे तुम्हें स्टैम्प ड्यूटी दो रुपए पांच रुपए दिखाई गई थी ना, उनकी लाखों में लगती है, इसलिए वो पैसे बचाने के लिए भी आप ये सब काम करते हो। अब जब तुम्हें पता है कि तुम्हारी एक एज ऐसी हो गई है, अब तुम्हें अपने बच्चे के नाम पे करना है, तो तुम एक बार अपनी वाइफ को ट्रांसफर करते टाइम रजिस्ट्रेशन फी भरोगे और फिर अनबॉर्न पर्सन जब पैदा होगा फिर से रजिस्ट्रेशन। इसलिए तुम क्या सोचोगे कि यार लॉ में कुछ ईजी सा होता कि मैं डायरेक्टली कर पाता, जो पैदा नहीं हुआ है उसके नाम पे, मैं उसके नाम पे करना चाहता हूँ ये प्रॉपर्टी, कुछ इजी सा होता, तो ये इजी दिया है उन्होंने, इसलिए लॉ बनाया है कि आपकी ज-, जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, आपका जहां जहां इंटरेस्ट है, उनके सोल्यूशंस यहाँ है ना, उनके लिए आप ये सेक्शंस रेफर करो। तुम कंपनी सेक्रेटरी हो, तुम ये एक्ट क्यों पढ़ रहे हो? कल को तुम्हारे पास कोई क्लाइंट आता है, तुम कुछ भी काम कर सकते हो, जितने एक्ट पढ़ रहे हो ना उसमें कोई भी एक्ट उठा के उसका बिजनेस कर सकते हो। सपोज तुमने प्रॉपर्टीज का बिजनेस चालू किया, अब तुम्हारे पास, तुम बैठे हो ऑफिस खोल के, तुम्हारे पास एक पर्सन आ रहा है कि प्रॉपर्टी ट्रांसफर करनी है, कैसे करूं? टीपी एक्ट उठाओगे, उसमें से बताओगे आप साउंड माइंड हो, आप मेजर हो, आप नॉट डिस्काउंट, आप कर सकते हो, आपकी प्रॉपर्टी ऑफ एनी काइंड है, क्या प्रॉपर्टी है, ये सब पूछोगे उससे। उसके बाद वो तुम्हारे पास प्रॉब्लम्स लेके आएगा, अभी बच्चा हुआ नहीं है, वूम में है, प्रॉपर्टी ट्रांसफर करनी है, कैसे करूं? लॉ उठाओगे, बताओगे कि ये ऐसे आप कर सकते हो, आप ना पहले अपनी वाइफ के नाम पे कर दो और उधर पे लिखवा दो अनबॉर्न पर्सन के नाम पे, डायरेक्टली उसको ट्रांसफर हो जाएगी, ये बताओगे उसको। इसीलिए तुम लॉ पढ़ रहे हो। अभी तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग बेस चल रही है, जब इस लॉ की अगर तुमने कहीं ट्रेनिंग कर ली तो तुमको ये पूरा एक्ट क्लियरली समझ आ जाएगा। अभी तो तुम्हारे क्वेश्चंस है ना वो जायज हैं, लेकिन कुछ कुछ बहुत सिली हो रहे हैं, ठीक है। <laughs> क्वेश्चंस मतलब तुम्हारे माइंड में जो खुल रहा है ना, that is बहुत अच्छी चीज कि तुम्हारा दिमाग इतना खुलता है कि तुम में इतने क्वेश्चंस आते हैं। लेकिन ये बोलना कि तो फिर परपेचुटी चीज तो वैलिड ही नहीं है, वैलिड क्यों नहीं है? किसी ना किसी पर्सन को ये चीज चाहिए अपनी लाइफ में कि मैंने एक बार प्रॉपर्टी रखी है तो मैं चाहता हूँ रजिस्ट्री कर ली, इसके बाद ट्रांसफर होती रहे, मेरे को बार बार रजिस्ट्री नहीं करानी, इसलिए लोग करा लेते हैं, ठीक है। रूल और अनबॉर्न पर्सन का बेनिफिट जब हमने पढ़ा, दो पॉइंट्स क्या क्या, Succeeding estate to a living person. दूसरा point, whole of a remaining interest to the unborn person and no other favors to others. ठीक है, फिर हमने पढ़ा रूल ऑफ परपेचुटी, दो पॉइंट्स। पहला पॉइंट याद कराती हूँ, no, no transfer is valid जो आफ्टर द लाइफ टाइम किसी पर्सन का हो। बोलो, no transfer is valid which is considered after a life time of anybody. ठीक है, मतलब transfer can re-, remain in effect, transfer can remain in effect during the lifetime only. ठीक है, इफेक्ट में कब क-, रह सकता है? During the lifetime of the person. अब transfer can be extended to a person who is not, who is not in existence, but last transfer होने से पहले, last transfer terminate होने से पहले he should या she should be in existence. ठीक है, उसके बाद फिर born और unborn का है कि माइनर है तो जब 18 का होगा तो ही वो ट्रांसफर कर सकता है। ठीक है, टर्मिनेशन नहीं समझ आया। देखो ये एक पर्सन है, ए से बी को जा रहा है, तो बी के पास जब प्रॉपर्टी ओन हो रही है तो ये टर्मिनेट हो रहा है कॉन्ट्रैक्ट, ए के पास अब प्रॉपर्टी, हाँ, जब बी से सी के पास जा रहा है तो बी वाला कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो रहा है, ये सब पीछे छूटते जा रहे हैं। ठीक है, अब जब सी से डी के बीच में हो रहा है, ठीक है, तो सी वाला कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट होगा, तब बोल रहे हैं डी ना एग्जिस्टेंस में आ जाए, क्योंकि वो शायद अनबॉर्न था। तो जब आप परपेचुटी अगर आप चाहते हो तो हम चाहते हैं कि जिस जिसको ट्रांसफर आप कर रहे हो वो पैदा हो जाए।
जब तक सी ने किसी लिविंग पर्सन को दिया होगा तब तक कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट नहीं।
नहीं, अगर सी की बारी आ गई, सी मर रहा है या सी को ट्रांसफर करना है, तो सी को अगर अपना रूल ऑफ परपेचुटी से साइड होना है, खत्म होना है, अपने आप को खत्म करना है इस कॉन्ट्रैक्ट से, तो जो जिसको भी उसको ट्रांसफर करना है वो एग्जिस्टेंस में हो। ऐसा नहीं बोल सकता वो कि अब जो भी जब भी जो भी पैदा हो जाए उसके नाम पे, ऐसा नहीं है। तुम्हें तब तक प्रॉपर्टी ओन करनी पड़ेगी, ठीक है, अगर डी एग्जिस्टेंस में नहीं है तो। अब ये rule of perpetuity ma'am, D के बाद कौन आएगा? E F. अब ये तो तुम्हें एबीसीडी आता है, इसलिए जनरली ना जो लोग कॉन्ट्रैक्ट करते हैं वो स्पेसिफाई कर देते हैं, मेरे बाद इसका बेटा, इसके बाद उसका बेटा, उसके बाद इसका बेटा, ऐसे वो स्पेसिफाई कर देते हैं, उसके बाद उसका बेटा, उसके बाद उसके, वो स्पेसिफाई कर देते हैं, ठीक है। एनी नंबर, ये पैराग्राफ मार्क करो, तुमको जो मार्क किया है वही लिखना है, ठीक है। Any number of successive estates can be created between the transferee who are living persons. A transfer may be made by A for life, then B for life, then C for life, and so on, provided that A, B, C are all Living person at the date of transfer. But if the ultimate beneficiary is someone who is not in existence at the date of transfer, the whole residue of the estate should be transferred to him. If he born before the termination of the last prior estate, मतलब वो पैदा हो गया तो he takes a vested interest at the birth and take possession on the termination of last prior estate. But if he is not born till the termination of the last prior, the transfer to him fails. ठीक है, जो मैंने अभी हिंदी में बोला वही सब इंग्लिश में लिखा है। ठीक है, एक देखो effect of transfer on failure of prior interest. ठीक है, फर्दर वेयर बाय रीजंस, तुम दोनों अलग-अलग बैठो, थोड़ा शिफ्ट हो जाओ, ऐसे करके बात करोगे क्या मुझे समझ नहीं आएगा? ये ना ऊपर है, मेरी हाइट छोटी है लेकिन ये ऊपर है डेस्क, पोडियम से सब दिखता है, तुम क्या करते हो क्या नहीं, और इनफैक्ट तुम्हारी बुक्स भी दिखती है, क्लियर दिखता है। ठीक है, चलो। Further, by reasons of any rules or rules contained under section 13 and 14, interest can be created for benefit of a person or class of person fails. ठीक है, अनबॉर्न पर्सन को दिया, फेल हो गया। In this regard to such person or the whole of class, any interest created in the same transaction intend to take up in take effect upon the prior interest also fails. For example, property is transferred to A for life, then to his unborn person B for life, and then to C, who is a living person at the date of transfer. Absolutely. Here, अभी क्या हुआ? B is given only a life interest, so the B को ट्रांसफर करना इनवैलिड है। देखो अभी क्या हुआ, और इसमें C का भी फेल हो जाएगा, अनबॉर्न वाला सेक्शन नहीं है। जनरली A ने B को किया और B के बाद बोला C को, B आया ही नहीं, B पैदा ही नहीं हुआ, B आया ही नहीं प्रॉपर्टी के टाइम पे, वो नहीं था, तो ये वाला जो ट्रांसफर है ना ये इनवैलिड हो गया, तो C का भी इनवैलिड हो जाएगा ना। ठीक है, सिर्फ छोटा सा एक टॉपिक है जो उन्होंने एक्सप्लेन किया कि फेल हो जाता है, तो ये हमें भी पता है कि फेल हो गया तो फेल हो गया, परपेचुटी फेल हो गई तो फेल हो गई, फिर जिसके पास है, जो लास्ट पर्सन है उसके पास वो प्रॉपर्टी रहती है, फिर उसके सक्सेसर्स के पास वो प्रॉपर्टी चली जाएगी। एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक था इसमें, बहुत पुराने जमाने में इन्होंने बात की थी, अक्यूमुलेशन ऑफ इनकम। मतलब किसी लैंड से अगर किसी पर्सन ने बहुत सारा पैसा कमाया है तो एक्ट बोलता है इसको आप जमा करके नहीं रख सकते। 1882 की बात है, ठीक है, तब वो सोचते थे कि लोग क्या करेंगे, लैंड से पैसा कम जमा कमा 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 के जमा करते जाएँगे और हमारी इकोनॉमी में लेके नहीं आएँगे, और वो चाहते हैं पैसा रोल हो, इन्वेस्ट करो। तब इन्वेस्टमेंट्स और ये सब इतने सारे ऑप्शंस नहीं थे, तो तब उनने एक सेक्शन 17 बनाया कि अक्यूमुलेशन ऑफ इनकम आप नहीं कर सकते। दो टाइम, दो टाइम लिमिट्स दी हुई हैं कि तब तक आप पैसा जमा करके रख सकते हो, और कुछ एक्सेप्शंस हैं कि अगर रीजंस हैं पैसा जमा करने के तो ठीक है। तो अल्टीमेटली वो क्या कर रहे हैं कि अगर एक पर्सन लैंड बेच रहा है और लैंड बेच के जो पैसा मिल रहा है उसको जमा करके मत रखो, वो चाहते हैं वो पैसा रोल हो।
Section 17 does not allow accumulation of income from the land for an unlimited period without the income being enjoyed by the owner of the property. तो आप ये नहीं बोल सकते कि अब जिंदगी भर के लिए पैसा हम यहीं जमा करके रखेंगे। उन्होंने क्लियरली सेक्शन 17 में स्टेट कर दिया। तुमसे डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा अक्यूमुलेशन ऑफ इनकम क्या होता है, वही रीजन है ना क्यों रखते हैं। The law allows accumulation of income for a certain period only. दो पीरियड्स के लिए उन्होंने अलाउ किया है। कौन कौन सा? लाइफ ऑफ अ ट्रांसफरर, अपने जिंदा रहने तक पैसा जमा करके रख सकते हो। 18 years from the date of transfer, जिस दिन तुमने ट्रांसफर किया है ना, आज जैसे ट्रांसफर किया है ग्यारह अक्टूबर, 11 अक्टूबर के बाद उसको 18 साल तक रख सकते हो, ऐसा उन्होंने अपने हिसाब से 1882 में स्पेसिफाई कर दिया था। तो अपने जिंदा रहने तक कर सकते हो और 18 साल तक कर सकते हो। एक और चीज जो तुमको लगेगा कि सिली चीज है पर फैक्ट है, इसलिए लोग पैसा जमा करके रखते हैं। Any direction to accumulate the income beyond the period, मतलब इसके बाद भी आपको पैसा रखना है तो आप रख सकते हो विद दीज थ्री रीजंस। कौन कौन से reasons? The payment of the death of the transfer of और any other person taking interest under the transfer, उसको कहीं अपना कोई लोन चुकाना है तो वो पैसा जमा करके रख सकता है। Portion for the children और any other person taking any interest in the property under the transfer, अपने बच्चों के लिए पैसा रखना चाहो तो रख सकते हो। And for preservation and maintenance of the property is transferred, उस प्रॉपर्टी पे और पैसा लगाने के लिए कि मुझे इसको और बनाना है, इसको मेंटेनेंस लगता है, इसमें पैसा लगाना पड़ता है, उसके लिए भी पैसा जमा करना चाहो तो रख सकते हो। तब लोगों में इतनी अकल नहीं थी, अब है, अब हर कोई ये पैसा जमा करके रखता है। Everybody saves money for this purpose only, कि हम आगे प्रॉपर्टी इन्वेस्ट कर सकें या इसी प्रॉपर्टी को मेंटेन कर सकें या अपने आने वाले बच्चों के लिए रख सकें, या फिर हमें कोई भी लोन चुकाना उसके लिए हम पैसा जमा करते ही हैं, तो वो पैसा आप जमा कर सकते हो। तो उन्होंने दो टाइम पीरियड दिए, कब कब आप अक्यूमुलेशन ऑफ इनकम नहीं कर सकते, after the life of the transferor और आफ्टर द 18 इयर्स। पर तीन एक्सेप्शंस हैं जब आप इसके बाद भी बियॉन्ड सच पीरियड भी रख सकते हो। कौन कौन सा? डेथ, लोन के लिए, बच्चों पोर्शन फॉर द चिल्ड्रन और एनी, एनी अदर पर्सन जिसका प्रॉपर्टी में इंटरेस्ट हो। तो हो सकता है अपने पापा मम्मी किसी के लिए भी, भाई के लिए, या फिर प्रिजर्वेशन या मेंटेनेंस ऑफ द प्रॉपर्टी। तो इसके लिए पैसा जमा करना चाहो तो आप कर सकते हो। टीपीआर 1882 का है ना,
ट्रांसफर ट्रांसफर करती है फिर उसको
मेंटेन करने के लिए। तो आपने पैसा जमा किया है कि यार अब बाद में लग जाएगा, वापस प्रॉपर्टी खरीदनी पड़ जाएगी, कुछ भी हो सकता है। तो अगर आपने अब एक, एक बात बताओ, तुमने, तुम्हारे पास ऐसे, तुम्हारे पास नहीं, किसी एक पर्सन के पास ऐसी सिचुएशन आ गई कि उसके पास आज की डेट में कोई पैसे नहीं है, उसके पास जो है उसका घर है, उसने घर बेच दिया, घर बेच दिया, अब उसके पास पैसा आया, लॉ में लिखा है ये पैसा जमा करके ही नहीं रख सकते, पर वो बोले कि मैं पैसा इसलिए जमा कर रहा हूँ कि वो जो मेरे पापा ने मेरे लिए घर बनाया था वो वापस खरीद सकूँ, तो आपको लॉ रोकेगा क्या?
हाँ सोचता है।
इमोशंस, इसलिए तो जो प्रॉपर्टी ट्रांसफर की है उसके मेंटेनेंस के लिए रख रहे हो तो चलेगा, ठीक है।
चलो डॉक्ट्रिन्स हैं हमको इस एक्ट में बहुत सारे, पर तुम इतने लकी हो कि तुमको एक ही डॉक्ट्रिन पढ़ना पड़ रहा है। बहुत सारे डॉक्ट्रिन हैं वैसे, होल्डिंग आउट, इलेक्शन, एस्टोपल। तुमको एक डॉक्ट्रिन है डॉक्ट्रिन ऑफ लिस पेंडिस, एक लैटिन वर्ड है लिस पेंडिस, मतलब खुश हो गई अनन्या, लिस पेंडिस मतलब क्या? सीमा, सुनना। लिस पेंडिस मतलब पेंडिंग केसेस, लिस्टेड केस, ठीक है, जो पेंडिंग है। और मुझे कल किसी ने बताया, अभी नहीं कल ही हमने जब जूम में मीटिंग की थी तब मुझे किसी ने बताया था कि एनी, ये अनन्या ने I guess बोला था कि एनी डिस्प्यूट अगर इज पेंडिंग तो वो प्रॉपर्टी आप ट्रांसफर नहीं कर सकते। अभी हमारे एक टॉपिक रिवाइज करने के लिए बाकी है कि what property can not be transfer, उसमें ये पॉइंट नहीं लिखा है, पर जनरली ये चीज हमें पता है कि अगर एक ऑलरेडी आपका डिस्प्यूट चल रहा है तो क्या वो आप प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर सकते हो। अभी आपको पता ही नहीं आपकी है कि नहीं है, पर अगर कर दी तो उसका डॉक्ट्रिन यहाँ पे दिया हुआ है। मतलब रमेश है और डॉली है, उनका एक पेंडिंग केस चल रहा है इस प्रॉपर्टी को लेके। रमेश कह रहा है मेरी प्रॉपर्टी, डॉली कह रही है मेरी प्रॉपर्टी। अब कोर्ट कह रहा है आर्ग्यूमेंट्स करो, प्रूफ लेके आओ, एविडेंसेस लेके आओ। इस बीच अगर रमेश ने प्रॉपर्टी किसी और को ट्रांसफर कर दी तो क्या कर सकता है? पर कर दी तो 10 लाख रुपीस ले लिए, रमेश क्या करेगा? भरपाई करेगा। देखो अगर इसमें बोला अगर कर दिया, अगर किसी ने ये कर दिया, पहली बात तो आपका एक डिस्प्यूट है, आप नहीं कर सकते, पर अगर आपने ऐसा कर दिया है तो डॉक्ट्रिन क्लियरली बोलता है अगर रमेश केस जीतता है तो प्रॉपर्टी इसकी, ठीक है, और रमेश केस नहीं जीतता है मतलब डॉली केस जीतती तो चुपचाप उसके 10 लाख रुपए वापस दे दो। सिंपल, ये तो हमको पता है, वही चीज लिखी है पर थोड़ी सी डिफरेंट तरीके से। तो भी बेच दी उसने और उस बंदे ने बना दिया मॉल, सब डॉली का, सब डॉली का। <laughs> हाँ हाँ, पर अगर नहीं पता चले, ऐसी सिचुएशन आई कि बेच दी,
नहीं जैसे बोला मॉल बना दिया।
वही मैं बोल रही हूँ ना, डॉली को नहीं समझ आया। अब, अब आपकी प्रॉपर्टी यार किसी ऐसे एरिया में आप बार बार जाके चेक करोगे क्या, रिछाई जैसे एरिया में कि क्या हो रहा है आज, क्या हो रहा है आज, क्या हो रहा है। सपोज किसी ने कर दिया, उसको इन्फॉर्मेशन नहीं मिली तो सब डॉली का, क्योंकि डॉली केस जीत गई है। लिस मीन्स डिस्प्यूट, देखो लिस मतलब डिस्प्यूट, पेंडिस मतलब pending. Lis pendens means a pending suit, action, petition और the like, anything जो भी आपका कोर्ट में चल रहा है। ये section 52 incorporates the doctrine of lis pendens. It's, it's, it's during the pendency of a suit in a court, property which is subject to litigation cannot be transferred. General rule यही है, पेंडिंग केस चल रहा है, <coughs> प्रॉपर्टी ट्रांसफर नहीं कर सकते।
असेंशियल्स क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, तुमसे पूछ लेंगे डॉक्ट्रिन ऑफ लिस पेंडेंस, तो तुमको ये सारे पॉइंट्स बताने, और पहले बता देना सेक्शन 52 के हिसाब से लिस, पहले तो लिस मतलब डिस्प्यूट, और कोई भी पेंडिंग सूट, पिटीशन या कोई भी एक्शन और उसके जैसा अगर पेंडिंग है तो आगे आप उस प्रॉपर्टी को ट्रांसफर नहीं कर सकते। Essential, there must be, there must be a suit of the proceeding in the court competent jurisdiction, सही कोर्ट में आपका एक पेंडिंग सूट है। The suit और proceeding must not be collusive, अभी तक फाइनल कंक्लूजन नहीं आया है। The litigation must be one in which the right of immovable property is directly or specifically in question. तो प्रॉब्लम क्या है, सूट में दिक्कत क्या है कि वो प्रॉपर्टी किसकी है is the major question. There must be a transfer or otherwise dealing with the property in any dispute or any party of litigation. बीच में क्या कर दिया, किसी पर्सन ने एक पर्सन को प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दी। Such transfer must affect the rights of the other party and may ultimately occur under terms of decree or order. मतलब जो आपने, जो रमेश ने कांड कर दिया है उसकी वैलिडिटी कब आएगी, जब फाइनल डिक्री या ऑर्डर आएगा। ठीक है, एसेंशियल्स याद रखो। सबसे पहले there must be a suit, दूसरा कंक्लूसिव, हाँ कंक्लूसिव अभी नहीं है, तीसरा क्वेश्चन है कि इमूवेबल प्रॉपर्टी किसकी है, चौथा ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी हुआ थर्ड पर्सन, फोर्थ डिक्री और ऑर्डर पे ही अल्टीमेटली आपका validity of the transfer declare होगा। ठीक है, ये एसेंशियल्स हो गए। अब एग्जाम्पल देखते हैं। A and B are litigating in a court of law over property X. Property का नाम एक्स है, पार्टीज का नाम A B. And during the pendency of the suit A transfers the property X to C. Property का नाम क्या था, एक्स, किसको दे दी इसने अब, सी को। और during the pendency of the suit the suits ends in the favour of B. Property किसने ट्रांसफर करी थी? Here C, who obtained the property during the time of litigation, cannot claim the property. He is bound by the decree where B has given the property. अब मैम ऐसा कोई क्यों करेगा, पेंडिंग सूट है, किसी को ना ओवर कॉन्फिडेंस होता है कि प्रॉपर्टी ना मेरे ही नाम पे आएगी, तू रख ले, तू पैसे दे दे, मान ले तेरी प्रॉपर्टी है, ऐसा मान ले ना, और पैसे उसने दे दिए और फाइनली ऑर्डर उसके फेवर में नहीं आया, तो वो कभी नहीं बोलेगा कि हमारे बीच कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, इसने कहा था मान लो प्रॉपर्टी है तो प्रॉपर्टी मेरी, आप क्लेम ही नहीं कर सकते। उनका ऑलरेडी एक पेंडिंग केस था, आप इतनी होशियारी मत मारो, प्रॉपर्टी जो इसके नाम पे आया है ऑर्डर उसी की रहेगी। ठीक है, तुमको टीपी एक्ट में क्या क्वेश्चंस आते हैं, तुमको दे देंगे ये वाला केस, ये वाला, ठीक है, कि बताओ अब सी को ट्रांसफर किया गया वैलिड है कि नहीं है, या डॉक्ट्रिन एक्सप्लेन कर दो, तो तुम्हें ये पॉइंट्स और एसेंशियल्स क्लियरली बताना है और ये एग्जाम्पल का कंक्लूजन देना है। आंसर राइटिंग में किसी को कोई डाउट हो, अगर केस लॉ आता है किसी भी एक्ट से, अभी हम टीपी एक्ट पढ़ रहे हैं, इसके बाद कॉन्ट्रैक्ट, उसके बाद नेगोशिएबल, तीनों से केसेस फंस सकते हैं। केसेस आएगा, सबसे पहले तुम्हें बताने हैं फैक्ट्स, ठीक है। आखिर लिखा क्या है, लिखा क्या है, पॉइंट्स में बता दो। ए और बी का एक केस चल रहा है, पेंडिंग सूट, बी ने क्या किया है, सी को ट्रांसफर कर दिया है, ठीक है। अब जो तुम्हारा क्वेश्चन है तो वो आ जाएगा क्वेश्चन ऑफ लॉ, जो भी तुम्हारा क्वेश्चन होगा ना, ठीक है। उसके बाद तुम्हें प्रोविजन बताना है, तो प्रोविजन में तुम्हें एक्सप्लेन करना है कि टीपी एक्ट के सेक्शन 15 में डॉक्ट्रिन ऑफ लिस पेंडिस एक्सप्लेन किया हुआ है कि during the pendency of the suit they can not be transferred, पर इसके कुछ एसेंशियल्स हैं, जो एसेंशियल्स 1 से लेकर 5 तक हमने अभी याद किए वो बताने। फिर कंक्लूजन, कंक्लूजन में तुम्हें फैक्ट्स और प्रोविजंस का मिला के एक आंसर लिखना है कि as per the provisions C can not transfer it, but if, if he, मतलब B can not transfer the property to C, but if he has transferred the property, तो जो एसेंशियल्स में लिखा है the validity of the transfer can only be declared after the decree और ऑर्डर, ठीक है। इतना सा आंसर, इतना सा कंक्लूजन तुमको लिखना है। अब आता है डॉक्ट्रिन ऑफ पार्ट परफॉर्मेंस, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग डॉक्ट्रिन है। पार्ट परफॉर्मेंस, पार्ट परफॉर्मेंस मतलब सिर्फ हम पढ़ेंगे नहीं, सिर्फ समझेंगे। चलो, पार्ट परफॉर्मेंस मतलब आधा परफॉर्म किया, अगर एक कॉन्ट्रैक्ट है तो किसी एक ने अपना पार्ट परफॉर्म कर दिया, दूसरे वाले ने अपना पार्ट परफॉर्म नहीं किया। अब हमारे रमेश और डॉली हैं, सिर्फ एग्जाम्पल समझेंगे आज हम, ठीक है। रमेश है और डॉली है। रमेश ने क्या किया, बोला कि ये लैंड ना तू ले ले और ये लैंड 50 लाख रुपए की है, 50 लाख दे दे, अपन चल के रजिस्ट्री करा लेंगे, देख लेंगे। रजिस्ट्रेशन कितने महीने में कराना होता है? 4 मंथ्स में। 4 मंथ्स में आपको विद इन 4 मंथ्स रजिस्ट्रेशन करा लेना है, ठीक है। अब 50 लाख डॉली बेचारी ने दे दिए, अब रजिस्ट्री करते टाइम रमेश नहीं मान रहा। अब बताओ पार्ट परफॉर्मेंस, उस बंदी ने अपना पेमेंट दे दिया, ठीक है, रजिस्ट्री करते टाइम वो बोल रहा है मुझे तुमसे नहीं रजिस्ट्रेशन कराना है, मुझे तो बॉस बेबी को ही देना है, मतलब कोई थर्ड पर्सन। तो ये डॉक्ट्रिन है, तुमको इसका लिए तो गलत हो गया ना, डॉली का सुन के तो सबको लगेगा उस बेचारी के साथ गलत हो गया, ठीक है। अब जब ये मना कर रहा है इसको, तो एक डॉक्ट्रिन दे दी है। डॉक्ट्रिन किसके फेवर में? डॉली के। इसका मतलब ये नहीं कि तुमने पैसे दे दिए हैं तो रजिस्ट्री तुम्हें ही हो मिलेगी, ये मतलब नहीं है इस डॉक्ट्रिन का कि अगर तुमने अपने 50 लाख रुपए दे दिए हैं तो हम तुम्हें ही प्रॉपर्टी देंगे, ये राइट नहीं दे रहे हैं।
ठीक है, पॉजिटिव। नेगेटिव भी नहीं दे रहे हैं कि तुम्हारी प्रॉपर्टी नहीं होगी 50 लाख रुपए लेके चली जाओ, नेगेटिव भी नहीं और पॉजिटिव भी नहीं। डॉक्ट्रिन ऑफ पार्ट परफॉर्मेंस देता है कि इस पर्सन को हम राइट देंगे अगर ये विलिंगनेस अपनी दिखाए कि मैं रजिस्ट्रेशन करने के लिए तो खड़ी हूं ना सर, यही नहीं मान रहा है, मैंने तो पैसे दे दिए हैं, यही नहीं मान रहा है रजिस्ट्रेशन, तो हम इसको ये राइट देंगे कि कोर्ट में आके तुम ये अपनी विलिंगनेस शो करो और फिर हम रमेश को बोलेंगे कि रजिस्ट्री इसके नाम पे करा सकते हो। ठीक है, ऐसा नहीं होगा क्योंकि ऐसी हमको क्यों दिया है, क्योंकि बहुत लोग ऐसा करते हैं, पैसे ले लेते हैं और रजिस्ट्री के टाइम बोलते हैं तुम्हारे साथ कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना, पैसे भी ले जाओ। ठीक है, ऐसा नहीं है कि रमेश बुरा आदमी है, वो बोल रहा है कि 50 लाख रुपए मैं ही रख लूं, उसके लिए तो वो बहुत सारे मैटर्स हैं, बहुत सारे सेक्शन हैं जिसपे वो मुद्दा उठा सकती है, पर इस बंदी का इंटरेस्ट इस लैंड में है ना, इसको ये चाहिए, इसने इसके लिए 50 लाख भरे थे। पा-, पार्ट परफॉर्मेंस की बात हो रही है, पैसे की बात नहीं हो रही है, कंसिडरेशन की बात नहीं हो रही है। रमेश कह रहा है 50 लाख रुपीज ले जा, तो डॉली खुश होगी क्या? डॉली ने तो प्रॉपर्टी चाहिए थी ना, तो उसको ये डॉक्ट्रिन मिली है कि तुमको हम प्रॉपर्टी नहीं दिलाएंगे, हम रमेश को ये नहीं बोलेंगे प्रॉपर्टी किसी को बेचो, पर क्योंकि तुमने विलिंगनेस दिखाई है तो हम रजिस्टरिंग के लिए रमेश, तुम रजिस्ट्री के लिए आके एक एक्शन ले सकती हो। ठीक है, तुम ये एक्शन ले सकती हो कि इसको बोलो अपना पार्ट परफॉर्म करे, मुझे प्रॉपर्टी चाहिए। ठीक है, वो उसको ये नहीं बोल सकते कि तुम इसका पैसा वापस दे दो, वो उसको ये जरूर बोल सकते हैं वो रजिस्ट्रिंग, रजिस्ट्री कराने के लिए अपनी विलिंगनेस दिखा रही तो तुम अपना पार्ट परफॉर्म करो। अब सिर्फ एक बार ये देखो <clears throat> असेंशियल्स देखो, ये सेक्शन 53 ए है। There must be a contract to transfer immovable property. Ramesh और डॉली के बीच में कॉन्ट्रैक्ट था, था। There must be a consideration. 50 lakh rupees उसने दे दिए थे, दे दिए थे। The contract should be in writing and signed by the transferor himself on this behalf. इस डॉक्ट्रिन में कंप्लीटली आपका एक रिटन कॉन्ट्रैक्ट और साइंड कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, क्योंकि क्या प्रूफ रहेगा ना फिर 50 लाख का। The term necessary to constitute the transfer must be ascertainable with reasonably certainty of the contract itself. जो भी आपका कॉन्ट्रैक्ट है वो क्लियरली समझ आना चाहिए, एज सर्टेन कर पाए कि हाँ आप प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर रहे हो, हाँ इतने इतने पैसे को लेके बात हुई है, हाँ रजिस्ट्री को लेके बात हुई है, सब कुछ। The transfer should have taken the possession, the transferee should have taken the possession of the property in the part performance of the contract. Possession कब मिल जाएगा उसको कहने के लिए 50 लाख दिए हैं तो प्रॉपर्टी पे हक तो है ना उसको। In case he has already taken the possession, he must, he must have continued the possession in the part performance of the contract and must have done something in the furtherance of the contract. अब उसने उस लैंड पे कुछ ना कुछ तो करवा लिया ही होगा, ठीक है। The transferee must have fulfilled and be ready to fulfill the part of the obligation under the contract. Dolly ready है रजिस्ट्री कराने के लिए, डॉली रेडी है अपना पार्ट परफॉर्म करने के लिए, डॉली रेडी है अपने सारे ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करने के लिए। ये सिर्फ असेंशियल्स है। कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, कंसिडरेशन होना चाहिए, रिटर्न में होना चाहिए, सारे टर्म्स हम इजीली एसर्टेन कर पाए। उसके बाद जो आपका पोजेशन आपको मिल गया है प्रॉपर्टी का, हो सकता है अगर आपने पोजेशन ले लिया हो तो आपने प्रॉपर्टी में फर्दरेंस कुछ एक्शन भी कर लिए होंगे, प्लस डॉली यानी ट्रांसफरी रेडी है अपना पार्ट और अपना ऑब्लिगेशन परफॉर्म करने के लिए, सारे चीजों को फुलफिल करने के लिए वो रेडी है। इसमें नीचे लिखा है कि ये डायरेक्टली आपको ये नहीं बोलेगा कि आपको प्रॉपर्टी मिल ही जाएगी, पर क्योंकि ये सारे एसेंशियल्स रेडी हैं तो हम रमेश को बोल सकते हैं कि you can deal first with her and then with somebody else if चाहते हो तो, ठीक है। इसके बाद सीधे सेल है, मॉर्टगेज है, एक्सचेंज है, वो हम कल से पढ़ेंगे, ठीक है। टीपी एक्ट इतना ही था, कल हम पार्ट परफॉर्मेंस अपना रीड करेंगे, उसके बाद टीपी एक्ट खत्म। इसके बाद modes of transfer of property कि भाई सेल से कर सकते हैं, एक्सचेंज से कर सकते हैं, मॉर्टगेज कर सकते हैं, लीज कर सकते हैं, चार्ज क्रिएट कर सकते हैं, एक्शनेबल क्लेम पड़ा था, वो सारी चीजें अब है, ठीक है। अभी तक जो पढ़ा उससे केस लॉज आएँगे, अब जो पढ़ेंगे उसमें शायद डिफरेंसेस आ जाए।